हेलो साथियों, नमस्कार। दोस्तों, आज आपका जो बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम है UP POLICE CONSTABLE एग्जाम 2024, आज आपके एग्जाम का पहला दिन है, यानी आज आपके जो पहला शिफ्ट का एग्जाम है वो हो चुका है जब मैं इस वीडियो को आपके लिए बना रहा हूं। तो साथियों, इस पहले शिफ्ट को एग्जाम को देखते हुए ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है समझने की कि हम वही पढ़ें जो हमें सबसे ज्यादा नंबर दिलाए और सबसे कम में। तो साथियों, हमने इन्हीं सबको बेस कर देखते हुए और जो पिछले समय में जो भी यूपीपी के एग्जाम हुए हैं उन सबके आधार पर हमने उत्तर प्रदेश कृषि, कृषि संगठन और उत्तर प्रदेश की कृषि योजनाओं से संबंधित बहुत ही बेहतरीन एक सीरीज तैयार किया है प्रश्नों का, वो आपके सामने मैं लेकर आया हूं। साथियों, आपके लिए बहुत बड़ा रोल निभाने वाला है, आपके लिए रामबाण है। तो आप कृषि, आपको जो ये उत्तर प्रदेश की कृषि, उत्तर प्रदेश में कृषि संगठन, उत्तर प्रदेश में कृषि योजनाएं, इन सभी से संबंधित आपके पूरे इसको पूरे सवाल मिलेंगे। आप इसका इतिहास उठा के देख लेना कि अभी भी, आज तो छोड़िए, इसके पहले भी जितने यूपीपी के एग्जाम हुए हैं सबसे ज्यादा रोल यही कृषि संगठन, कृषि योजनाएं या कृषि, इन्हीं से संबंधित सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। साथियों, इसे UP SPECIAL का जान कहा जाता है कृषि वाले टॉपिक को। तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन होगा। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एग्जाम में जाने से पहले एक बार इसे जरूर अच्छे से रट कर जाएं, दिमाग में बैठा कर जाएं। आप एक बार अगर अच्छे से सुन लेंगे तो सारी चीजें आपके दिमाग में बैठ जाएंगी। आप चाहे पढ़े हो या न पढ़े हो, वो आपके दिमाग में रहेगा। तो चलते हम लोग बिना समय नुकसान किए पहला प्रश्न देखते हैं। तो साथियों, देखते हैं हम लोग पहला प्रश्न क्या है हमारा। साथियों, पहले प्रश्न में हमें कह रहे हैं, पहला प्रश्न क्या है, कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना, कौन सी योजना? उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू गई थी, उस समय वो डेट आपसे पूछ रहा है, पूरा का पूरा सही डेट दिया है। तो इन्हीं चारों विकल्पों में से बताना है कि उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू गई है। तो साथियों, उत्तर प्रदेश जो किसान मित्र योजना शुरू की गई थी 18 जून 2001 को शुरू किया गया था। तो विकल्प नंबर आपका डी हो जाएगा, 18 जून 2001, यानी लगभग आज से 22 साल, 23 साल, 23 साल पहले। तो आपको ये लगता होगा सर ये कृषि मित्र योजना क्या है? तो साथियों, जैसे ही नाम में है मित्र, हेल्प करने के लिए, किसानों को कृषि संबंधित जानकारी देने के लिए यह योजना बनाई गई थी। किसान यहाँ से कोई भी जानकारी ले सकते हैं। तो किसान मित्र योजना 2001 में। बहुत बढ़िया। आगे चलते हम लोग देखते हैं क्या है। देखें दूसरे वाले में हमसे पूछ रहे हैं क्या है दूसरे वाले में, निम्नलिखित में से किस फसल का उत्तर प्रदेश में, किस फसल का उत्तर प्रदेश में सर्वप्रमुख उत्पादक है, यानी ऐसी कौन सी फसल है जिसका उत्तर प्रदेश में सबसे प्रमुख उत्पादक उत्पादन उत्तर प्रदेश करता है। तो आप लोग जान लीजिए, थोड़ा अच्छे से समझेंगे, हल्का सा समय देंगे। उत्तर प्रदेश जो नंबर वन में है, यानी उत्तर प्रदेश जो नंबर वन में किसमें किसमें है साथियों, गेहूं उत्पादन में नंबर एक है।
आलू उत्पादन में नंबर एक है और किसमें साथियों, गन्ना उत्पादन में नंबर एक है। तीन ही चीजों में उत्तर प्रदेश जो है तीनों में नंबर एक है। अगर आपसे पूछे खाद्यान्न उत्पादन में कौन सा है तो गेहूं, आलू उत्पादन नंबर एक है और गन्ना उत्पादन में भी नंबर एक है। तो इसमें आपको गेहूं, आलू, गन्ना, आलू तो नहीं दिया है, गेहूं दिया है, तो आप गेहूं लगा देंगे। विकल्प नंबर डी, उत्तर प्रदेश इन तीनों में नंबर एक पर है। आगे चले हम लोग, बहुत अच्छा। तीसरे में देखते हैं क्या है। तीसरे में आपसे पूछ रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं कि भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। तो भारत में, पूरे भारत की बात कर रहा है, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई? तो साथियों यह पंतनगर में। विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका। आपके यहाँ अगर जैसे वो फसल आती हो, जैसे फसल गेहूं की बुआई आप करते होंगे तो जो बीज आता है जो बोरी पर लिखा रहता है ना कि कुशल पंतनगर के शोधकर्ताओं के द्वारा, कुशल शोधकर्ताओं के द्वारा तैयार किया गया जो है प्रमाणिक बीज, ऐसे उस बोरी पर लिखा रहता है। तो ये पंतनगर से है। विकल्प नंबर आपका डी हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग चौथे में, चौथा देखते हैं क्या है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल क्या है साथियों? अभी मैंने बताया उत्तर प्रदेश में तीन सबसे ज्यादा मुख्य हैं जो नंबर एक उत्पादन करता है उत्तर प्रदेश, एक गेहूं है, एक गन्ना है। लेकिन ये फसल की बात कर रहा है साथियों, क्लियर नहीं किया। वैसे तो लोग दुविधा में होंगे, सर ये भी प्रमुख है, ये भी नंबर एक में है, ये भी नंबर एक में है। लेकिन साथियों यहाँ जब दोनों दे देगा तो आप गेहूं पर लगाओगे, क्योंकि इसका पूछने का सेंस ये है कि क्योंकि गेहूं सबसे ज्यादा सरप्लस में होती है, क्योंकि गेहूं का जितना हम गेहूं जो है पड़ोसियों को अपने बेच लेते हैं उतना गन्ना नहीं बेच पाते हैं। तो आप गेहूं लगा देंगे, आपकी मजबूरी है गेहूं ही लगाना। अगर इनमें से दोनों दे दिया है तब, वैसे पे अगर गेहूं न रहे तो गन्ना लगा देना, गन्ना न रहे तो गेहूं लगा देना, नंबर एक वाला कोई भी लगा देंगे अगर वो रहे तब। तो यहाँ पर दोनों है तो हम गेहूं पर जाएंगे। आगे देखते हैं साथियों हम लोग पांचवें पर। पांचवें में साथियों आपसे क्या पूछ रहे हैं, पांचवें में आपसे पूछा जा रहा है लाल मिट्टी पाई जाती है। तो साथियों लाल मिट्टी पाई जाती है तो थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे कि अपने आप उत्तर निकल कर चला आएगा। आपके जो विंध्याचल पहाड़ियां हैं, मिर्जापुर, चुनार, उसके आसपास वहां की देखेंगे पहाड़ियां जो है पूरी लाल हैं। आप गए होंगे अगर मिर्जापुर देखेंगे तो वहां की सारी पहाड़ियां लाल हैं। तो लाखों वर्षों में उन्हीं पहाड़ियों के अपरदन के कारण उस साइड के जो भी मृदा हैं वहां की मिट्टी लाल हो गई है। तो मिर्जापुर हो गया, उसके आसपास क्षेत्र होगा, आपके जो झांसी वाला एरिया हो गया, यहाँ सब में वो यही पाई जाती है, लाल मिट्टी पाई जाती है। कि क्योंकि वहां के जो आप लोगों ने सुना होगा ना पुराने समय में जो बलुआ पत्थर आते थे जो स्थापत्य या फिर मंदिर वगैरह बनाने के लिए, तो यही मिर्जापुर आसपास से आते थे। तो यही मिर्जापुर झांसी ये वाला साइड आपसे हो जाएगा, यही लाल मिट्टी यही पाई जाती है।
क्यों पाई जाती है मैंने आपको बता दिया। तो छठवें में देखते हैं क्या है। उत्तर प्रदेश में सस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या है। साथियों जब भी आपसे पूछे उत्तर प्रदेश को कितने जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है, तो साथियों जलवायु क्षेत्रों में बात कर रहा है, सस्य जलवायु क्षेत्र कितने हैं, तो विकल्प नंबर नौ हो जाएगा। तो जलवायु क्षेत्र की जब बात करें तो आप नौ बताएँगे। अगर आपसे कभी पारिस्थितिकी क्षेत्र की बात करें, किसका पारिस्थितिकी, क्यों अगर आपसे पूछे उत्तर प्रदेश में कितने पारिस्थितिकी क्षेत्र हैं तो आप बीस बताएँगे। तो इन दोनों में डिफरेंस याद रखिएगा, लोग कंफ्यूज ज्यादा होते हैं। तो यहाँ नौ बताएँगे क्योंकि आपसे जलवायु क्षेत्रों की संख्या पूछ रहा है। आगे चले हम लोग सातवें में देखते हैं क्या है। सातवें में साथियों हमसे क्या पूछा जा रहा है, देखें सातवें में हमसे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा फसल चक्र, यहाँ क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। तो पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए यानी अपने पूर्वांचल साइड का जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश का पूर्वी एरिया है जिसे हम लोग पूर्वांचल भी कहते हैं, तो वहाँ पर फसल चक्र क्या है, यानी किस किस फसल के बाद कौन सी बोई जाती है, उसके बाद कौन सी बोई जाती है। तो साथियों धान, मक्का, गेहूँ दिया है। तो धान मक्का लगभग हम लोगों के साइड एक ही बोया जाता है, थोड़ा पहले धान बो दिया जाता है क्योंकि धान मक्का दोनों खरीफ के हैं और गेहूँ जो है रबी की फसल है। तो धान थोड़ा पहले बो दी जाती है और मक्का थोड़ा सा लेट बोया जाता है, तो ये दोनों एक ही हो गए और उसके बाद गेहूँ बोया जाता है। तो ये जो पहला आपका सातवें में ये पहला सीक्वेंस आपका बन रहा है ये वाला, बहुत अच्छा, ए हो जाएगा आपका सातवां का ए। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर आठवां देखते हैं क्या पूछा जा रहा है इसमें। आपके बहुत बेहतरीन प्रश्न, कई बार ये पूछा जा चुका है आपके यूपीपी के एग्जाम में कि उत्तर प्रदेश में प्रथम दुग्ध सहकारी समिति, उत्तर प्रदेश का पहला दुग्ध सहकारी समिति की स्थापना कहाँ हुई थी, उत्तर प्रदेश के किस जिला में हुआ था? तो याद रखिए लखनऊ में हुआ था। विकल्प नंबर ये सी हो जाएगा आपके लखनऊ में। बहुत अच्छा, आगे चलते हैं हम लोग देखते हैं नौवां में। नौवें में क्या पूछा जा रहा है आपसे, उत्तर प्रदेश में विक्रय अधिशेष अधिकतम है। ये चीज मैंने आपको पहले बताया था, विक्रय अधिशेष यानी हम लोग किसे ज्यादा बेचते हैं। तो तीन चीज हमारे यहाँ उत्पादन बहुत बड़े स्तर पर होता है, गेहूँ, गन्ना और आलू। तो यहाँ पर गेहूँ हम लोग सबसे ज्यादा बेचते हैं, गेहूँ है ही। तो विकल्प नंबर आप यहाँ ए लगा देना, विकल्प नंबर ए गेहूँ सबसे ज्यादा सरप्लस में है। आगे देखें हम लोग दसवें में, दसवां में आपसे पूछ रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्न फसलों में से किसकी अवधि न्यूनतम है। तो उत्तर प्रदेश में जो फसलें उगाई जाती हैं किसकी, यानी कौन बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो साथियों मूंग, चना जो होती है साथियों लगभग तीन महीने ये भी ले लेता है। मूंग जो होता है चने से भी कम समय लेता है। अरहर तो लगभग पूरा लगभग एक साल के आसपास खा जाता है। मसूर जो दालें होती हैं खासकर दालें तो लगभग सभी हैं, लेकिन रहर सबसे ज्यादा समय ले लेती है, चना भी ले लेता है तीन महीना से ज्यादा, चार महीना। यहाँ मूंग सबसे कम समय लेता है, तो दसवें का आपका डी हो जाएगा मूंग, ये तीन महीने से कम समय लेता है। आगे देखें ग्यारह में क्या कहा जा रहा है। ग्यारह में आपसे साथियों पूछ रहे हैं कि उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादन है, यानी नंबर एक उत्पादन में क्या है। अग्रणी का मतलब सबसे ज्यादा। तो मैंने आपको पहले ही ये क्लियर कर दिया था, गेहूं, गन्ना, आलू, विकल्प नंबर ए हो जाएगा। गेहूं, गन्ना और आलू का सबसे नंबर इन तीनों में भारत के पूरे राज्यों में नंबर एक सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश है। तो बहुत अच्छा। आगे हम लोग देखते हैं बारह वाले में सिंपल सा प्रश्न था ये। आगे देखते हैं हम लोग क्या है हमारा बारहवें में। तो बारह वाले में हमसे क्या पूछा जा रहा है, उत्तर प्रदेश, भारत में उत्तर प्रदेश जिनके उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है वे क्या हैं। तो मैंने पहले बताया था ये चीजें, शुरू से ही क्लियर करते चला रहा हूं। गेहूं, आलू, गन्ना, तो यही उत्पादन नंबर एक पर है। तो यहाँ पर क्या क्या दिया है, ये दो दो का जोड़ा दिया है, जिसका मतलब गेहूं गन्ना जाएंगे, तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा, यही प्रथम स्थान रखता है पूरे भारत में। तेरह में क्या है, उत्तर प्रदेश में पान उत्पादन के लिए कौन सा जिला विशेष रूप से प्रसिद्ध है। तो साथियों आप लोग बहुत अच्छा जानते होंगे, इस पे बहुत ज्यादा, अगर आप उत्तर प्रदेश पूर्वांचल के होंगे, बहुत सारा बिरहा बनता है, बहुत सारे गाने बनते हैं महोबा के पान, तो आप लोग जानते होंगे। तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा महोबा, ये झांसी के बगल में है, जो मध्य प्रदेश से सटा हुआ है महोबा जिला। आगे देखते हैं हम लोग चौदह में। चौदह में साथियों यहाँ क्या पूछा जा रहा है आपसे, उत्तर प्रदेश किस उत्पादन का सबसे बड़ा उत्पादन नहीं है। यहाँ देखो नहीं दे दिया, अगर आप लोग इस नहीं पर ध्यान नहीं दिए तो आप लोग गलत कर दोगे, आता क्योंकि आपको आ रहा होगा, यहाँ पर आपका ध्यान अगर नहीं जाएगा तो आप गलत कर देंगे। तो साथियों गेहूं का उत्पादन नंबर एक में है, लेकिन हम इसे नहीं लगाएंगे क्योंकि हमसे नहीं पूछा है, जो, जो नंबर एक पर होगा उसे नहीं लगाना है। आलू भी नंबर एक का है, ये भी नहीं लगाएंगे। गन्ने में भी नंबर एक का है, ये भी नहीं लगाएंगे। फूलों का, तो फूलों में नंबर एक नहीं है तो फूलों का लगा देंगे। कितना अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग जो नहीं लगाएगा वो खट से गेहूं देखेगा, उसे लगेगा गेहूं गन्ना आलू, कोई एक मार के चला आएगा वो जल्दी से, क्योंकि उसका दिमाग नहीं पे नहीं गया है। आगे देखें हम लोग, ये, ये चौदह था, यहाँ चार हो गया है, यहाँ चौदह वाला क्वेश्चन है ये। आगे देखें हम लोग पंद्रह में, पंद्रह में क्या पूछ रहे हैं, उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन, उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन से अधिकतम प्रभावित जिला कौन है। तो ये अवनालिका अपरदन क्या होता है साथियों, जैसे होता है ना कि बहुत सारे नदियों का पानी, जैसे इटावा उसके आसपास जो क्षेत्र है वहां पर जो चंबल नदी के कारण ना बाढ़ आती है, तो वहां के जैसे मिट्टी अव, अवनालिका अपरदन मतलब कुल नाली टाइप, जैसे ये मिट्टी है, यहाँ ये मिट्टी है तो पानी जाती है तो पानी के कारण मिट्टी कट जाती है, कहीं मिट्टी कट गई, कहीं रुक गई, कहीं नहीं कटी, तो एक बीहड़ बन जाता है।
तो बहुत बीहड़ का मतलब उबड़ खाबड़। तो यही अवनालिका अपर्दन होती है, ये इटावा में, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। किसके कारण बनता है ये? चंबल नदी के कारण। आगे देखें हम लोग सोलह में, इसमें क्या पूछ रहे हैं, इसमें क्या पूछा जा रहा है साथियों? सोलह वाले में देश में कुल दूध उत्पादन प्रदेश का प्रथम स्थान है, यानी कुछ राज्यों के नाम दिया गया है, ये आपको, ये चार राज्यों के नाम है। तो पूछ रहा है दूध उत्पादन में प्रथम स्थान कौन सा है? तो साथियों उत्तर प्रदेश जनसंख्या सबसे ज्यादा है, स्वाभाविक सी बात, और जनसंख्या यही अपना भरण पोषण करने के लिए सबसे ज्यादा जो है पशुओं को पाली होगी, तो सबसे ज्यादा दूध भी होता होगा। ऐसे थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आपको लग जाएगा हाँ ये यूपी की ही बात कर रहे हैं, तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा हमारा। आगे देखें सत्रह, प्रदेश में वायु, प्रदेश में वायु अपरदन से सर्वाधिक क्षेत्र। अभी देखिए अवनालिका अपरदन, इसका मतलब जैसे एक नाली टाइप की बन जाती थी, जैसे अभी मैं इटावा में बताया था, तो अवनालिका अपरदन नहीं है, वायु, प्रदेश में वायु मृदा अपरदन, यानी वहां का मृदा अपरदन का मतलब मृदा कटकर एक स्थान से दूसरे स्थान चली जाती है, इसी को मृदा अपरदन कहा जाता है। लेकिन ये मृदा अपरदन वायु मृदा अपरदन है, यानी वायु के कारण मिट्टी का कटाव। ये कहाँ होता है? तो साथियों आप लोग को मालूम होगा कि जैसे उत्तर प्रदेश का पश्चिमी एरिया देखेंगे जो राजस्थान वगैरह सटा हुआ है, जहां पर जो है वायु अपरदन से वही मृदा आती है वायु, वायु अपरदन में, जो थोड़ा सा रेतीली होती है, जो हवा के कारण उड़ जाती है। जैसे होती है ना, यहाँ भी ये मिट्टी का ये मान लीजिए है और हवा चली तो यहाँ की कुछ मिट्टी कट कर चली गई, यहाँ गड्ढे बन गए छोटे छोटे। तो यही होता है हवा के कारण मिट्टी का कटाव। तो ये कहाँ होता है? पश्चिमी क्षेत्र, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र में, यहाँ पर जहाँ रेतीली मृदा ज्यादा पाई जाती है, क्योंकि वही उड़ती है ज्यादा, वो चिपचिपी नहीं होती है। आगे देखें हम लोग अठारह में, तो अठारह में यहाँ आपसे क्या पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश किस फसल का सबसे बड़ा उत्पादन नहीं है? फिर यही बात साथियों, फिर यही हमें नहीं पर जरूर ध्यान देना है, किसके उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहला स्थान नहीं है। तो आलू में भी पहला है, इसे हम छोड़ देंगे, गन्ना में भी पहला है, इसे छोड़ देंगे, गेहूं में भी पहला है, इसे छोड़ देंगे, क्योंकि हमसे नहीं पूछा है तो हम यहाँ पर चावल लगा देंगे। तो विकल्प नंबर बी, चावल उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहला नहीं है, ये जो है वेस्ट बंगाल जो है पहला है उत्पादन में। बहुत अच्छा, आगे चलते हैं हम लोग। ये चावल उत्पादन उत्तर प्रदेश पहला नहीं दूसरा है। तो हम लोग देखें 19 वाले प्रश्न में थोड़ा सा दिमाग लगाना है, बहुत आप लोग लुक्का छिपी खेल लिए, लुक्का छिपी का खेल, अब थोड़ा सा हम लोग फ्रंट पे आते हैं। उत्तर प्रदेश में किन फसलों का देश में सबसे अधिक, सबसे बड़ा उत्पादन है? किन फसलों का दे दिया तो इसका मतलब एक से अधिक फसलों के बारे में पूछ रहा है, इसके शब्द से ही आप पकड़ लिए। तो गन्ना में भी उत्तर प्रदेश नंबर एक पर है, आलू में भी नंबर एक है, गेहूं नहीं दिया है, तीन में नंबर एक है। तो साथियों दिमाग लगाइए, एक और तीन में उत्तर प्रदेश नंबर एक पर है, तो विकल्प में ढूंढिए। चलिए हम लोग विकल्प में खोजते हैं, एक और तीन जिसमें होगा वही सही होगा। तो एक और तीन कहाँ है, डी वाले में है, तो यही आपका सही है। बहुत अच्छा, थोड़ा सा क्वेश्चन लंबा करने का प्रयास किया था लेकिन कोई दम नहीं था इसमें। तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20, बहुत अच्छा प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा इसमें। जो बच्चे दिमाग यहाँ हल्का सा यूज नहीं कर पाएंगे वो आता हुआ गलत करके आएंगे। देखो कह रहा है आपसे, किस फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर नहीं है? तो यहाँ नहीं वाले को जरूर ध्यान दीजिए, किस फसल में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर नहीं है। तो आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाइए। अभी मैंने बताया गेहूं भी नंबर एक पर है, क्योंकि हमसे नहीं पूछा है, इसे ध्यान रखिए नहीं, तो हम लोग गेहूं को नहीं लेंगे। दूध में भी नंबर एक है, दूध को भी काट कर देंगे। और आंवला में भी हमारा नंबर एक है, अगर जिला पूछ ले तो प्रतापगढ़ सबसे ज्यादा है, तो ये भी काट देंगे। चावल, तो अभी मैंने बताया चावल में पश्चिम बंगाल सबसे ज्यादा है, तो विकल्प नंबर डी, चावल में उत्तर प्रदेश पहला स्थान नहीं है, ये चावल में उत्तर प्रदेश दूसरा स्थान है। तो पहला कौन है, अगर पहला पूछे तो वेस्ट बंगाल बताइएगा, ये चीज मैंने अभी आपको बताया था। आगे देखते हैं हम लोग 21 में, देखें अभी ये चीज मैंने आपको बताया था, एक बार मेंशन किया था आपको ये बात मैं, कि उत्तर प्रदेश को किसने कितने शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया था। ऐसा ही प्रश्न एक अभी पहले आया था दूसरे तीसरे नंबर पर, तो उत्तर प्रदेश को कितने शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया था, तो 9। उत्तर प्रदेश को कुल 9 जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। अगर आपसे पारिस्थितिकी क्षेत्र पूछे कितने पारिस्थितिकी क्षेत्र में विभाजित किया गया है, तो उसको आप 20 बता देना। आगे बढ़ जाएं हम लोग, 22 में देख लें क्या है। उत्तर प्रदेश को कुल कितने पारिस्थितिकी क्षेत्रों में बांटा गया है? यस, यही मैं कब से आपको बताने का प्रयास कर रहा था। उत्तर प्रदेश को कुल 20 पारिस्थितिक क्षेत्रों में जो है बांटा गया है, तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका 20। आगे चलें, जलवायु क्षेत्र, पारिस्थितिकी क्षेत्र, ये दोनों याद रखिएगा, इसमें आप कंफ्यूज न हो पाए। आगे देखें हम लोग 23 में, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश भारत में, सॉरी भारत में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादन है, यानी भारत में उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा किसका उत्पादन करता है? तो साथियों दाल का तो नहीं करता, अभी मैंने बताया था दूध का भी नंबर एक ही है, तो दूध हो जाएगा विकल्प नंबर ए। दूध हो गया, गन्ना हो गया, आलू हो गया, गेहूं हो गया। चावल में तो वेस्ट बंगाल है, या दलहन में तो शायद ये कोई पश्चिमी जिला है, पश्चिम, पश्चिमी स्टेट कोई है, और केले में भी नहीं है। तो विकल्प नंबर ए सीधा सीधा हमें दिख रहा है दूध का, दूध हम लगा देंगे। आगे बढ़े हम लोग 24 में देखते हैं क्या है।
तो 24 वाले में साथियों कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण नगदी फसल है। तो साथियों यहाँ बस बहुत ही थोड़ा सा दिमाग लगाना है। उत्तर प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण सबसे महत्वपूर्ण नगदी फसल, ये क्या पूछ रहा है यहाँ, नगदी फसल। नगदी फसल का मतलब ऐसी फसल जिसको हम लोग सिर्फ बेचने के लिए, बेचने के उद्देश्य से लगाते हैं, जैसे गन्ना हो गया, चाय हो गई और कॉफी हो गया, इन सब की जो खेती की जाती है अपने भारत में, तो ये सब नगदी फसल है, बेचने के लिए की जाती है मार्केट में। तो उत्तर प्रदेश की नगदी फसल प्रमुख जो है वो गन्ना है, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। तो हम लोग चलते हैं, देख लिए गन्ना है उत्तर प्रदेश की नगदी फसल सबसे महत्वपूर्ण। आगे देखें हम लोग 25 में क्या है, उत्तर प्रदेश का प्रमुख वाणिज्यिक फसल है। तो वही बात साथियों, वही बात यहाँ पर थोड़ा सा अलग शब्द में पूछ लिया है, उत्तर प्रदेश का वाणिज्यिक फसल क्या है, तो गन्ना है, विकल्प नंबर सी हो जाएगा आपका गन्ना है, क्योंकि जूट वूट तो यहाँ पश्चिम बंगाल साइड होता है, कपास भी उधर ही होता है, ये तिलहन में तो नंबर एक है नहीं, तो वाणिज्यिक प्रमुख वाणिज्यिक फसल गन्ना है, विकल्प नंबर सी हो जाएगा हमारा गन्ना। वाणिज्यिक वही मतलब बेचने के उद्देश्य से, मार्केट फसलें जो मार्केट में बेचने के उद्देश्य से की जाती हैं। 26 में क्या है, निम्नलिखित में से किस दलहन फसल का क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? तो किस दलहन फसल का क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? तो ऐसी कौन सी दलहन है, सभी दालों के नाम आपको यहाँ दिए गए हैं, ये सभी दालों के नाम हैं। तो किस दलहन का उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है? तो चना का है साथियों, विकल्प नंबर डी हो जाएगा चना का, क्योंकि रहर पहले थोड़ा बहुत था, लेकिन रहर की बहुत ज्यादा जो उत्तर प्रदेश में सांड वाली समस्या और नीलगायों की समस्या के कारण लोग अरहर की खेती बहुत कम कर दिए और मूंग भी नहीं होता, यहाँ चना का ही होता है, विकल्प नंबर डी। अभी बहुत ज्यादा तो नहीं होता, लेकिन सभी दालों में जो दिया हुआ है इसमें चना ही नंबर एक है। आगे देखें हम लोग 27 में गेहूं का, देखो वही बात आपको अलग-अलग तरीके से पूछ सकता है, क्योंकि क्वेश्चन ज्यादातर रिपीट नहीं होते हैं, लेकिन उन्हीं के आधार पर जब बनते हैं तो उन्हीं से थोड़ा सा हट कर बनाए जाते हैं। तो गेहूं का अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य क्या है? तो गेहूं का अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य तो वही भाई अपना उत्तर प्रदेश, विकल्प नंबर सी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। आगे देखें, कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है, तो कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक कहाँ है, यानी कृषि में श्रम का उत्पादकता जो होती है वो सर्वाधिक कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है, विकल्प नंबर हमारा ए हो जाएगा 28 का ए, कृषि श्रम उत्पादकता पूर्वी उत्तर प्रदेश में, विकल्प नंबर हमारा बी हो जाएगा।
यानी जो उत्पादन होता है वो श्रम बेस होता है। यहाँ का मतलब मशीनरी का उपयोग कम किया जाता है, वो मानव के द्वारा श्रम ज्यादा किया जाता है उस खेती में, तो उसे श्रम उत्पादकता कहते हैं। यानी हम लोग फसलों को उगाने में, जैसे हम लोग का भी जिला मेरा जौनपुर है, बनारस के बगल में, तो ये बनारस, जौनपुर, आजमगढ़, ये जो पूर्वांचल वाला एरिया है उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर देखेंगे कि सब लोग ज्यादातर मशीनरी का उपयोग कम किया जाता है खेती में, मेहनत ज्यादा किया जाता है। तो विकल्प नंबर ये ए हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग उनतीस में क्या है, उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किसे कहा जाता है? सीमांत कृषक मतलब एक लिमिटेड में जिसकी भूमि होती है साथियों, कृषि होती है एक लिमिटेड क्षेत्र की, उसे जो है हम लोग सीमांत कृषक में। अब वो बात आती है वो लिमिटेड कितना होता है, एक हेक्टेयर से कम भूमि को। तो उनतीस वाला जो प्रश्न आपका है, एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले जो जो होते हैं उनको जो है जो है सीमांत कृषक कहते हैं। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा। तो एक हेक्टेयर हम लोग एकड़ सोचते हैं साथियों, एक हेक्टेयर में लगभग ढाई लगभग ढाई जो है एकड़ के आसपास जो है जमीन आती है। तो दो दशमलव चार पांच करके कुछ है, मैं मोटी मोटा बताता रहा हूँ, ढाई एकड़, तो याद रखिएगा इतना। आगे देखते हैं हम लोग तीस में क्या है, देखें तीस वाले में क्या आपसे पूछ रहे हैं कि उस जनपद को चिन्हित कीजिए, उत्तर प्रदेश के उस जिले को चिन्हित कीजिए जिसमें जानवरों के लिए पॉलीक्लिनिक नहीं है। तो जानवरों के लिए पॉलीक्लिनिक कहाँ पर नहीं है? तो साथियों झांसी में नहीं है, लखनऊ में भी है पॉलीक्लिनिक, मुजफ्फरनगर में भी है, गोरखपुर में है, ये झांसी में नहीं है। तो तीस वाला आपका उत्तर बी हो जाएगा, पॉलीक्लिनिक पशुओं के लिए झांसी में नहीं है अभी। देखें इकतीस में क्या है, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई की जाती है। तो साथियों ये बहुत महत्वपूर्ण है, कई सारे एग्जाम में कई तरह से प्रश्न पूछा जाता है। जब आपसे पूछे साथियों खरीफ की बात करें आपसे, खरीफ की फसलें, खरीफ की फसल कब बोई जाती है? तो खरीफ की फसल साथियों आप लोग को मालूम है जो बरसात के मौसम में बोई जाती है, जैसे जुलाई अगस्त में, जुलाई अगस्त में बोई जाती है और जो है सितंबर अक्टूबर में काट ली जाती है। तो ये खरीफ फसलें हो गई। इसके बाद एक महत्वपूर्ण फसल होती है रबी की फसल। रबी की फसल जानते हैं साथियों हम लोग, ये नवंबर दिसंबर में लगभग बोई जाती है, नवंबर दिसंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में लगभग काटी जाती है। एक और होती है जायद फसल। कौन होती है साथियों? जायद फसल। इसको भी आप जान लीजिए, ये साग सब्जी या जैसे होती है गर्मी वाली जो सीजन होती है, साग सब्जी हो गए, जो फल हो गए, कुछ सब्जियां जैसे खीरा हो गया, तरबूजा हो गया, जो सब्जियां हो गई वो बोई जाती हैं गर्मी वाली सब्जी, जो अप्रैल मार्च अप्रैल में लगभग बोई जाती हैं ये सब, और बरसात आते आते ये खत्म हो जाती है। तो तीनों मैंने आपको बता दिया। तो खरीफ की बात कर रहा है तो जुलाई अगस्त में लगभग बोई जाती है, जून जुलाई अगस्त, लास्ट जून जुलाई ये सब में बोई जाती है। तो ये हो गया आपका विकल्प नंबर सी हो जाएगा। बहुत अच्छा।
बत्तीस हम लोग देखते हैं। बत्तीस में क्या है, भारत में उत्तर प्रदेश जिन पैदावार का, जिन पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है वह क्या है? तो साथियों खाद्यान्न उत्पादन का। मसाला में उत्तर प्रदेश तो कहाँ है, ये सब तो केरल साइड में है। दलहन भी उत्तर प्रदेश नहीं है, तिलहन में भी नहीं है। खाद्यान्न में भी महत्वपूर्ण है, सबसे ज्यादा गेहूं उत्पादन करता है पहले नंबर पर, उसके बाद चावल दूसरे नंबर पर, यानी कुल मिलाकर खाद्यान्न जो खाने वाली फसलें हैं, खाद्यान्न अन्न है, वो उत्तर प्रदेश प्रमुख है। तैंतीस देखते हैं साथियों, ये चीज मैंने अभी आपको बताया था जब आया था ये, आंवला उत्पादन में सर्वाधिक उत्पाद, आंवला का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो साथियों यही जो है प्रयागराज के बगल में, जौनपुर के बगल में एक जिला है आपके प्रतापगढ़, विकल्प नंबर बी हो जाएगा प्रतापगढ़। आगे देखें हम लोग, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना, कौन सी योजना? किसान बही योजना लागू की गई। तो किसान बही योजना उत्तर प्रदेश में कब लागू की गई थी? तो उन्नीस सौ बानवे आई थी किसान बही योजना, विकल्प नंबर डी हो जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं पैंतीस में, देखें थोड़ा सा देखने में भारी भरकम है लेकिन इसमें दम नहीं है। कैसे दम नहीं है देखिएगा। देखें उत्तर प्रदेश में किन फसलों का देश में सबसे बड़ा उत्पादक है, तो वही आपको चूज करना है। साथियों ऐसा ही प्रश्न आया था, ये बड़ा प्रश्न नहीं है, ये कोई दम नहीं है। तो उत्तर प्रदेश का जिन फसलों में देश में सबसे बड़ा उत्पादन है उन्हें चिन्हित कर लीजिए। आलू में भी सबसे नंबर एक है, गन्ना में भी है। तो एक और तीन, ये प्रश्न अभी आया था, ऐसा प्रश्न शायद वही वाला इसमें भी रिपीट कर दिए हैं, टाइप हो गया है। तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा, पैंतीस का डी हो गया, यही आपका उत्तर होगा, पैंतीस का डी। आगे हम लोग छत्तीस में देखते हैं, राज्य में संतरे का उत्पादन सर्वाधिक करने वाला जिला है। तो संतरे का उत्पादन उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो साथियों स से संतरा, स से सहारनपुर, सहारनपुर विकल्प नंबर ये आपको जो है बी हो जाएगा। सहारनपुर संतरे के उत्पादन के लिए सबसे महत्वपूर्ण, सबसे ज्यादा संतरे का उत्पादन करता है। सहारनपुर के बारे में जान लीजिए, उत्तर प्रदेश का यह सबसे उत्तरी जिला है, सबसे उत्तरी जिला है और इसकी सीमा जो है उत्तराखंड से लगती है, यूके मैंने लिख दिया, और साथियों हिमाचल प्रदेश से भी लगती है और हरियाणा से भी लगती है। तो इन तीनों से भी सीमा साझा करता है। अगर आपसे इसका थोड़ा सा घुमा दे, उत्तर प्रदेश का मैंने आपको बता दिया सबसे उत्तरी जिला, अगर आपसे पूछे सबसे दक्षिणी जिला तो आप बता देना सोनभद्र, सबसे पूर्वी जिला तो बलिया आप बता देना, सबसे पश्चिमी जिला तो आप जो है शामली बता देना। तो ऐसे चीजों को याद किए रहिएगा।
सैंतीस में प्रदेश के तराई क्षेत्र विशेषकर सिद्धार्थ नगर में उगाए जाने वाले सुगंधित चावल की किस्म क्या है? तो साथियों विशेषकर तराई क्षेत्र हम लोग क्या कहते हैं, जो नेपाल से सटे हुए क्षेत्र होते हैं जहां पर बाढ़ बहुत आती है, जैसे महाराजगंज हो गया, गोरखपुर के साइड हो गए क्षेत्र, सिद्धार्थ नगर हो गया, ये सब तराई क्षेत्र में आते हैं। यहाँ बाढ़ बहुत ज्यादा आती है, तो इसका सीधा मतलब है बाढ़ वाले क्षेत्र में यानी पानी का अधिकता वाले क्षेत्र में चावल अच्छी होती है, अच्छे अच्छे किस्म की। तो चावल की किस्म कौन सा है? तो चावल का किस्म साथियों सुगंधित चावल की किस्म इसमें से कौन है जो सिद्धार्थ नगर में उगाया जाता है, वे आपसे पूछ रहे हैं। तो काला नमक, ये काला नमक नमक नहीं है, यह एक चावल का किस्म है। विकल्प नंबर डी हो जाएगा हमारा काला नमक। अड़तीस में क्या है? उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश कृषि विविधीकरण परियोजना जिसे यूपी डास से कहा जाता है प्रायोजित की गई थी। तो उत्तर प्रदेश में कृषि विविधीकरण परियोजना प्रायोजित कब की गई थी? तो मतलब किसके द्वारा की गई थी? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा, विश्व Bank या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो ये विश्व Bank के द्वारा प्रायोजित की गई थी। तो इसे याद रखिए, थोड़ा टेक्निकल है, कितने लोग उत्तर प्रदेश ही मार देंगे। तो ये कृषि विविधीकरण परियोजना विश्व Bank के द्वारा ये प्रायोजित की गई थी। तो उनतालीस का, तो ये उनतालीस का हमारा सी हो गया। आगे चलते हैं अड़तीस का सी। उनतालीस में देखते हैं क्या है। देखते हैं, एकदम सिंपल सा प्रश्न है, देखने में भारी भरकम है, इसमें कोई जान नहीं है। देखो क्यों जान नहीं है, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में दो कथन दिया है, इन्हीं दोनों कथनों को पढ़कर इन्हीं चारों में से हमें उत्तर देना है। तो पहला करा है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र अन्य क्षेत्रों की तुलना में अधिक विकसित है। यस मेरे भाई, ये आप लोग देखेंगे ना, जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश के जो पश्चिमी एरिया है जो दिल्ली से सटा हुआ है, और देखेंगे को ऐसे भी देखेंगे कि वो एरिया बहुत ज्यादा डेवलप है, जैसे गाजियाबाद हो गया, बागपत हो गया, जो एनसीआर वाले जिले हैं वो सब बहुत ज्यादा डेवलप हैं। तो इसका मतलब ये बात सही कह रहा है, यानी पश्चिमी क्षेत्र पूर्वी की तुलना में ज्यादा विकसित हैं। तो यह दूसरा क्या कह रहा है, यह क्षेत्र हरित क्रांति का साक्षी रहा है। तो साथियों सही बात है, यह क्षेत्र हरित क्रांति का प्रभाव यहाँ ज्यादा पड़ा तो उसका साक्षी रहा है। तो ये दोनों सही हो जाएंगे, विकल्प नंबर बी एक और दो दोनों कथन सत्य हैं हमारे। तो उनतालीस का बी हमारा हो गया, बहुत अच्छा। तो साथियों यहाँ पर कुल 39 क्वेश्चन हमने ऐसे देखे जो उत्तर प्रदेश के कृषि, कृषि संगठन, कृषि योजनाएं उससे संबंधित था। तो उम्मीद करते हैं ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा आने वाले एग्जाम में। तो आपको अगर ये जरा सा भी हमारी इस मेहनत का मतलब लगा हो हाँ कुछ फर्क पड़े, तो वीडियो को लाइक करके अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग किसी नेक्स्ट टॉपिक में। हर एक टॉपिक वाइज इस समय हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, कोई जो भी टॉपिक है UP Special का टॉपिक वाइज। अब की बार हम लोग लेकर आएंगे जो है उत्तर प्रदेश का जो कल्चर है, मेले हैं, त्योहार है, उससे संबंधित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं वो यूपीपी में, उससे संबंधित हम लोग एक सीरीज लेकर आने, आने वाले हैं। तो साथियों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में किसी।